दोस्तों, वैसे तो धान की कटाई का सीज़न चल रहा है, लेकिन हमारे पास धान की वो उत्तम तीन वैरायटीज़ जिसमें cr 212, pr 121 और पी आर एक सौ बाईस शामिल है, उनका जो यील्ड है वो हमारे पास आ चुका है। दोस्तों, आपको ये बात जानकर बड़ी खुशी होगी कि इन तीनों वैरायटीज़ का जो यील्ड है वो सेम है। कहने का अर्थात ये है कि इन तीनों वैरायटीज़ का जो यील्ड है वो 28 क्विंटल से लेकर 34 क्विंटल के बीच रहा। दोस्तों, ये तो इसके यील्ड की बात हो गई, ताकि आने वाले समय में हम अपने खेत के अनुसार इन तीनों वैरायटीज़ की चोण करें और अच्छा उत्पादन पाएँ। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे हम cr 212 की। दोस्तों, जो cr 212 इन इसका माई बाप कौन है या किस यूनिवर्सिटी की है, इस बारे बिल्कुल भी नहीं पता, क्योंकि ये सिर्फ एक प्राइवेट किस्म है, इसीलिए सिर्फ यही मालूम है कि इस वैरायटी का नाम cr 212 है। दोस्तों, इस वैरायटी के साथ मिलती जुलती जैसे पी पैंसठ और बी आर एक सौ पाँच और एक सौ पच्चीस जो ये वैरायटीज़ हैं वो बिल्कुल इससे मिलती जुलती हैं। और ये भी कह सकते हैं कि सिर्फ नाम बदला है, है वो cr 212 ही, और जो इसका यील्ड है वो भी सेम है। दोस्तों, इस वैरायटी की खासियत ये है कि जहां पी आर किस्में अच्छा यील्ड नहीं देती वहां ये अच्छा यील्ड दे देती हैं और इसकी हाइट भी पाँच फीट से कम रहती है और ये पकने में भी 140 से 45 दिन रहती है। और दूसरे पासे इसकी इसको जेकर हम अच्छे खेत में लगाते हैं तो वहाँ इसकी हाइट बहुत ज़्यादा हो जाती है, पाँच फीट से प्लस। और ये इसका जो टाइम है वो भी 160 से लेकर एक सौ पैंसठ के बीच में रहता है। तो दोस्तों, इसलिए जो ये वैरायटी है cr 212, इसे वहाँ लगाया जाए जहाँ हमारी पी आर किस्में कम उत्पादन देती हैं और इसका उत्पादन वहाँ अच्छा हो जाता है। अगर हम इसे अच्छे खेत में लगाते हैं तो ये टाइम बहुत ज़्यादा लेकर जाती है और ये इसका यील्ड है उतना बढ़िया नहीं है जितना उतना जितना ज़्यादा टाइम लेने वाली वैरायटीज़ का है। और दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं pr 121 और pr 122 की। दोस्तों, ये दोनों वैरायटीज़ पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की हैं। pr 121 140 दिन पकने में लेती है और pr 122 145 से एक सौ सैंतालीस दिन पकने में ले लेती है। दोस्तों, जो पी आर एक सौ बाई है उसकी बैड बात ये है कि जब वो पकने लगती है तो ना ऐसा लगता है जैसे गिरेगी, दिखने में सुंदर नहीं लगती। ये इसका बैड पॉइंट है। और अगर हाइट की बात करें तो पी आर एक सौ इक्कीस से पी आर एक सौ बाईस की हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है। दोस्तों, इन तीनों वैरायटीज़ में तेला यानी माहू की समस्या इस बार बिल्कुल भी नहीं आई। दोस्तों, अगर हमारा खेत अच्छा है तो हम पी आर एक सौ इक्कीस और पी आर एक सौ बाईस दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। अगर हमारा पानी थोड़ा सा खारा है, जहां पी आर एक सौ इक्कीस और पी आर एक सौ बाईस का अच्छा यील्ड नहीं आता, तो वहाँ हम सी आर दो सौ बारह लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।